Back to my channel. मैं आपको इस वीडियो में सिंपल और इजी तरीका बताऊंगी जिससे आप घर बैठे Anti-Aging और skin whitening क्रीम बना सकते हैं। ये क्रीम 100% इफ़ेक्टिव है और इसमें इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स भी 100% नेचुरल हैं, जो कि आपको इजीली अपने किचन में और किसी भी लोकल स्टोर से मिल जाएंगे। इसके बहुत से बेनिफिट्स हैं जो कि आपकी स्किन कम्प्लेक्शन को लाइटन और वाइटन करती है। इस क्रीम को अगर आप डेली इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी स्किन में से wrinkles को रिमूव करती है, डार्क स्पॉट्स और पिगमेंटेशन को रिमूव करती है, स्किन को सॉफ्ट और सपल बनाएगी। इस क्रीम का मेन इंग्रेडिएंट है चावल, जो कि जाके Rice rice के अंदर विटामिन बी होता है और ये पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट भी है जो कि कोलेजन प्रोडक्शन को बूस्टअप करता है और wrinkles और पिगमेंटेशन को ख़त्म करके हमारी स्किन और स्किन से फाइन लाइंस को भी ख़त्म करता है। चावल को हज़ारों सालों से जापान और कोरिया में एक नेचुरल ब्यूटी की तरह यूज़ किया जा रहा है और जापान कोरिया के वुमेन इस क्रीम को बहुत ज़्यादा अपनी डेली रूटीन में यूज़ करती हैं, जिससे उनकी स्किन बहुत ज़्यादा फेयर, ग्लोइंग और सपल बनती है। Rice को आपकी स्किन को हाइड्रेट करते हैं और मॉइस्चराइज़ करते हैं। इसके साथ साथ स्किन को बहुत सी बीमारियों से बचाते हैं। चावल के अंदर विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो कि स्किन के ग्रोथ सेल्स को प्रमोट करते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि हमने इसको कैसे इस्तेमाल करना है और कैसे बनाना है। सबसे पहले हमने चावल ले लिए हैं और उन चावल्स को भिगो लिया था और भिगोने के बाद उनको हमने ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करने के बाद इसको हम अब स्ट्रेन कर रहे हैं। इसको अच्छे से आपने स्ट्रेन कर लेना है और ग्राइंड भी आपने बिल्कुल अच्छे से करना है ताकि इन चावलों का जो है वो बारीक हो जाएं और इनका पानी जो है वो अच्छे से हम निकाल सकें। अब देखें कि इसका हमने ग्राइंड करके इसको स्ट्रेन कर लिया है। ये देखें कितना अच्छा इसमें से स्ट्रेन करने के बाद इसको हम अब अच्छे से हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि ये ज़रा थिक हो जाए और इसको हम अपनी स्किन पे अच्छे से अप्लाई कर सकें। इसके साथ साथ मैं आपको बताती चलूँ कि जो Rice होते हैं वो बिल्कुल न्यूट्रिएंट से भरपूर होते हैं जो कि स्किन के ग्रोथ सेल्स को प्रमोट करते हैं और ये हमारे ब्लड ब्लड को इंक्रीज़ करते हैं और इससे स्किन जो है वो ग्लोइंग हो जाती है और आपकी स्किन बहुत शाइन करती है और नरम मुलायम स्किन आपको मिलेगी। ये देखें जी कितनी अच्छे से इसका मिक्सचर जो है वो थिक हो चुका है। इसको थोड़ी देर हमने और पकाना है ताकि ये ज़रा ज़्यादा थिक हो जाए और उसको हम स्किन पे अच्छे से अप्लाई कर सकें और हमारे स्किन से डार्क स्पॉट्स, पिगमेंटेशंस और wrinkles जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएं। जी ये देखें कितना ज़बरदस्त इसका टेक्सचर आ रहा है। जी अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको हमने इस्तेमाल कैसे करना है। इसके लिए हमने लिए ग्लिसरीन, एक चम्मच या हाफ़ चम्मच आप ग्लिसरीन ले लें और इसके अंदर तीन से चार चम्मच क्रीम के ऐड कर दें और इसको हमने अच्छे से मिक्सअप कर लेना है। मिक्सअप करने के बाद आप इसको अपने हाथों पे अप्लाई करें और फेस पे अप्लाई करें। आप इसको तकरीबन सात से दस दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं और आसानी से जब आप डे, डे में चाहे रात में चाहे इसको इस्तेमाल।
Thank you so much for watching.